जै शरीराम दोस्तों जै हनुमान कैसे हो आप सब लोग तो पूजा करते करते अगर इन छे जगाओं पर आपके शरीर में दर्द शुरू हो जाता है तो आपको ये समझ लेना चाहिए कि आपको शक्ती मिल चुकी है कोई ना कोई शक्ती आपको मिल चुकी है अगर शरीर के इन छे भागों में आपको दर्द महसूस होता है जग भी कोई शक्ती आती है तो वो सबसे पहले आपके मुलाधार चकर पर बैठती है मुलाधार चकर से फिर वो उपर की और तरफ उठना शुरू कर देती है और आपके शरीर में बहुत से बदलाव होते है जिन बदलावों के कारण क्या होता है कि इन छे जगाओ पर आपको दर्द महसूस होता है हलका हलका अजीब सा आपको लगता है और महसूस होता है और आपको समझ में नहीं आएगा कि आखरी ये कैसा है और दवाई लेने के बाद भी ये दर्द जो है ना वे नहीं जाता ये कारण होता है उन शक्तियों का जिन जो शक्तियां आपके पास आ चुकी है ये शक्तियां आपको संकेत देती है इन संकेतों से आप समझ सकते हैं कि शक्तियां आपके पास आ चुकी है और आपको अपनी पूजा का समय बढ़ा देना चाहिए उनका भोग जो है ना वो बढ़ा देना चाहिए भोग का समय जो है ना मान लीजिए कि पहले आप साल में भोग देते हैं फिर महीने में देना शुरू कर दीजिए हफते में देना शुरू कर दीजिए इससे उनकी जो कृपा है ना वे सदेव बढ़ता चला जाता है और जब आप पूजा करते हैं तो देटा जो है ना वो आपके सामने आके खड़े नहीं होते हैं तो वो ऐसे ही संकेत देते हैं जिस तरीके से जो छोटा बच्चा पानी को बानी बोलता है बम मम बोलता है कि मम दे दो मुझे और भी कई तरीके से तुतलाता है तो वो बच्चे की जो माता पीता होते हैं उनको काफी दिन बाद समझ पाते हैं कि बच्चा क्या बोल रहा है क्या कहना चाहते हैं तो वो जब समझ जाते हैं ना तो बच्चा जब वो बोलता है ना तो तुरंट उससे एक्षान लेते हैं उसके पेरेंट्स तो भार का अगर कोई व्यक्ति आएगा और वो नहीं समझ पाएगा जल्दी से तो उसी तरीके से देवताओं की जो भाषा होती है वो इसी तरीके से होती हैं तो आपको शुरुआत में देवताओं की भाषा को समझने में टाइम लगता है इनके संकेतों को समझने में टाइम रखता है जब आप एक बार समझ जाते हैं तो आपको फिर दिकत नहीं होती है तो आप फिर ये समझ जाते हैं कि ये सपना दिखाई दिया है मुझे तो इसका क्या कारण है क्या अर्थ है अगर ये घटना मेरे साथ घटित हुई है तो इसका पीछे क्या कारण है तो ये चीज़े आप समझ जाते हैं क्योंकि आपने इसके भाषा को समझ दिया इन संकेतों को आपने समझ लिया तो छे जगा आपको दर्द होता है शरीर में तो कौन-कौन सी ऐसी जगा है द्यान से स सुनिए सबसे पहले जो एसी जगह है जो शक्ति मिल्ती है जो हलका हलका दрद होने लग जाता है तो सबसे पहला होता है मात्य पर है जब आहाप व sophistic करते हैं तो शक्ति जब आती है तो मात्य पर आपके दर्द ہोता है कि लुटाव होता है और आपको मीठी मीठी हुझमाचा अगर लिया चाहिका जिद्व गजथिके-चाहरा है यह तो इसले होता है शक्ति कई न कई आपकी क्रतिक रिद्व्व्य दिश्च्टी को हैं स्काफिक जम्हिंDER si न ऑनकी शुक्षम जगत को शालो के जाउब सब्सवान करना चाह रही हैं जिससे आपको इस फ्रकार का हलका हलका दर्द रहता है और ये दर्द हर समय रहता है दवाई ले ले लोगे बात करोंकि अगरिफ्र दर्द की जाने की कुछ समय बादव Penigarumno, ये दर्द चला जाता है आपको यदा leheni कि जरूरत नहीं है दूसरी जगर पर जो दर्द होता है वो होता है कमर में आपकी कमर में दर्द होता है कमर में दर्द इसलिए होता है क्योंकि जब कोई शक्ती आती है मैंने कई वीडियो में आपको बताया है कि वे शक्ती आपके मुलाधार चकर पर बैठती है मुलाधार चकर जो होता है सबसे नीचे होता है आपकी नाभी होती है उसके नीचे मुलाधार चकर होता है हमारी कुंडलिनी शक्ती जागरित होती है तब ही हमारी देवी जो शक्तियां होती है वो जागरित होती है तो जब कोई शक्ति आपके शरीर में आती है परिवेश करती है तो वह मुलादार चकर में बैठती है और मुलादार चकर से आपकी कुंडलीनी को जागरत करती है और कुंडलीनी के साथ वो शक्ति चलती है उपर की तरफ अन्य चकरों की तरफ तो आपको ऐसा लगता है कि आपकी कमर में दर्द है कि कोई आपकी कमर में साब चल रहा है हलका हलका दर्द आपको महसूस होता है आपको कमर में लेटते समय महसूस हो रहा है बैठते समय भी महसूस होता है खड़े होते भी महसूस हो रहा और चलते समय भी महसूस होता है और दवाई लेने के बाद भी वो जो दर्द न वो जाता नहीं है ये दूसरा दर्द होता है जो आपको महसूस होता है शक्तियों के कारण तीसरा दर्द होता है, होता क्या है जब आप पूजा पाट करते हैं, मंतर जब करते हैं, तो आप शुक्षम चीजे आपको दिखाई देनी शुरू हो जाती है, आपके आखों से, बहुत ही शुक्षम चीजे जो है आपको दिखाई देनी शुरू हो जाती है, आपको प्रेद वह आपको दिखाई देने शुरू हो जाते हैं आप अपने खुली आखों से देख पाते हैं शुक्षम चीज़े आप देख पाते हैं किसी व्यक्ति के शरी में कितने प्रेध बैठे हैं कहां बैठे हुए हैं क्या दिक्कत द semana उन्होंने यह सब चीज़ आप देख सकते हैं यहां तक उसको मार भी लग रही है न या दूद खड़े आईए सब आप देख पाते हैं अपनी आखों से जब आपको ये शक्तियां मिलती हैं चोत्ती जगह जो उती है न आपके कानों से आपके कानों से भी आपकी शुक्षम चीजे सुनाई देती है कई बार आप रात को देखना कि आपको अवाजे सुनाई देंगी वैस सिर्फ आप भी को ही देंगी आपको चंचन की अवाज सुनाई देंगी आप अपने घर में जब लेटेंगे घर में लेटेंगे तो आपको लगेगा भूत प्रेत है, मशान है, कुछ भी है अगर कोई उसकी हरकत है तो वे आपको सुनाई देगी कई बार आपने चंचन या पाजबे की आवाज सुनी होगी कई घरों से पत्तरों की आवाज आती है यह सब जो होती है उसी व्यक्ति को सुनाई देती है जिसको शक्तियां मिली होती है अगर आपके साथ हो रहा है ऐसा तो आप समझ जाईए कि कही न कई शक्तियां आपके पास जरूर है जिससे आप शुक्षम चीजों को देख पा रहे हैं शुक्षम चीजों को सुन पा रहे हैं पांचवी शक्ती होती है आपकी जीवा जब हम जब करते हैं जब मंत जब करते हैं जब हम साधना करते हैं तो जो हमारे मुख से निकले शब्द है वो सच होने लगते हैं तो जो जीव हमारी होती है वैं सिद हो जाती है कि अवेश में आकर अगर उन्होंने कुछ गलत बोल दिया तो वैस सच हो जाएगा तो आपको परिशानी हो जाएगी जो उनके अरजित पुन्य वो तो नश्ट होई जाएगे साथ ही वे पाप का भाग्यदारी भी बनेगा उसने न स्वात की चीजों के लिए प्रियोक किया है तो आपकी जीव है उससे निकली हुई चीज है वो सत्य हो जाती है आपकी जब जो भी आप निकालते हो जीव से जो कई बोल देते हैं कई तेरी नोकरी लग जाएगी इतने दिन के अंदर या लड़का हो जाएगा इतनी दिन के अंदर या जो भी है इस प्रकार के जो वचन होते हैं वो सच हो जाते हैं वो क्यों हो जाते हैं क्योंकि उस व्यक्ति के अंदर वो शक्तियां होती है और जो वो बहती है आपके शरीर में पूरे शरीर में और आपने अधिक तक भक्तों को देखा होगा सादकों को देखा होगा वे किसी के सिर पर हाथ रखते हैं न तो प्रेथ हाजिर हो जाता है उसको मार लगती है तो वो अगर उनको किसी को सवारी बुलानी होती है कि आपके हाथ से प्रभा होकर वो आपके अंदर यह वो व्यक्ति के शरीर में ट्रांस्वर हो जाती है कोई सक्ति अग है अगर आपके हाथ से अगर लोह को अर्राम होना शुरू हो जाता है सिर्फ हाथ आप सिर्फ पर रख रहे हो और उसको अराम शुरू हो जाता है उसको जाड़ा लगा रहे हो अराम होना शुरू हो गया तो इसका मतलब कहीं न कहीं देवी शक्तियां आपको मिल चुकी है आपके पास आ चुकी है यह शुरू आती ही समय होता ह और इस समय पर आपको इस चीजों का ध्यान रखना चाहिए कि आपका किसी बड़े काम में हाथ नहीं डालना है किसी प्रेथ को आपको नहीं हटाना है कई लोगों को गमंड आ जाता है वो पोच जाते हैं कि मेरे पास शक्तियां तो आँ चुकी है आराम हो गया तो वो क्या करते हैं बड़े से बड़े प्रेथ को अटाने में लग जाते हैं इससे क्या होगा आपको पता ही नहीं होगा कि उस प्रेथ को उतारने के बाद रखना का है दबाना का है कि आपको भी वो ताकि परिशान ना कर सके वो प्रेथ तो ये 6 हिस्से जो है न मैंने आपको बताया जहां पर इन 6 हिस्सों में दर्द शुरू हो जाता है तो मुझे आशा है कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी पहली बार अगर चैनल पर है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए जादा से जादा जै श्री राम दोस्तों जै हनुमार